YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
हायर एजुकेशन विभाग ने दाखिलों में गड़बड़ी से बचने के लिए नया नुक्ता निकाला है। हायर एजुकेशन विभाग ने दाखिले से पहले ऑनलाइन आवेदन करने वाले विद्यार्थियों के दस्तावेजों की वेरिफिकेशन कराने का फैसला लिया है, जिससे कागजातों में गड़बड़ी वाले विद्यार्थियों के दाखिले की लाइन से आउट किया जा सके और साथ ही जिन विद्यार्थियों के कागजातों की सही वेरिफिकेशन होगी उन्हीं को दाखिले के लिए लगाई जाने वाली पहली सूची जो कि एक जुलाई को लगेगी उसमें जगह मिल पाएगी। पहली बार हायर एजुकेशन विभाग ने दाखिलों के लिए नौकरियों की तरह वेरिफिकेशन कराने का फैसला लिया है। 22 जून तक दाखिले के लिए ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। उसके बाद विभाग पहली बार 24 और 25 जून को हायर एजुकेशन विभाग पहली बार प्रोविजनल मेरिट सूची जारी करेगा। सूची में जिन विद्यार्थियों के नाम शामिल होंगे उनको 26 से लेकर 28 जून तक अपने कागजातों की वेरिफिकेशन करानी होगी। वेरिफिकेशन में 10वीं, 12वीं, आधार कार्ड, रिहायशी प्रमाण पत्र के अलावा अन्य ओरिजिनल दस्तावेज शामिल हैं। प्रोविजनल मेरिट सूची में शामिल बच्चों के दस्तावेज सही मिलने के बाद ही उनके दाखिले के लिए अगला प्रोसेस शुरू होगा। बिना वेरिफिकेशन के किसी भी विद्यार्थी को दाखिला नहीं मिल पाएगा। सब कुछ हायर एजुकेशन विभाग की साइट पर ही उपलब्ध होगा। तो हायर एजुकेशन विभाग ने ये फैसला लिया है कि अब वेरिफिकेशन जो है किया जाएगा और वेरिफिकेशन के बाद ही दाखिला मिल पाएगा। पहले वेरिफिकेशन फिर एडमिशन होगा और इसके लिए ऑनलाइन ही ये सब होगा। आपको बता दें कि हायर एजुकेशन विभाग की ओर से ये फैसला इसलिए लिया गया है ताकि आपको बता दें कि जिन विद्यार्थियों के कागजात पूरे नहीं होंगे उनका जो दाखिला है वो रद्द भी किया जाएगा और इसके साथ ही इसमें आधार कार्ड और इसके अलावा प्रमाण पत्र जो है वो इसमें साथ में देना होगा, जिसके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही दाखिला संभव होगा।